नमस्कार, आपके अपने पुष्पा किचन स्टार में स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो लाइक का बटन दबाएं, सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे मेरी वीडियो की फ्री नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। सारे पुराने तरीके छोड़ देंगे, जब मेरे तरीके से बनाएंगे arbi ke patod। एक बार मेरे तरीके से बनाकर देखें arbi ke patod, बहुत ही खाने में लाजवाब, बाहर से कुरकुरी, अंदर से एकदम सॉफ्ट। इसे हरा धनिया के साथ खाएं, हरा धनिया की चटनी के साथ। आठ से दस अरबी के पत्ते लेंगे हम। आप मार्केट से भी ला सकते हैं, मैंने गार्डन से लिए हैं। हमारे गार्डन में बहुत सारे अरबी के पत्ते हो रहे हैं, तो मैंने सोचा आज arbi ke patod ही बनाते हैं, गर्मा गर्म। अब इन्हें इसके रूट्स काट देंगे जितना हो सके। अगर आप जड़ ना काटेंगे तो गले में खराश करेंगे, तो जड़ ज़रूर काटें। और पत्ते कट जाएं तो कोई दिक्कत नहीं, उसे लपेटे में ले सकते हैं, पर जड़ ज़रूर काटना है। इस तरीके से कैंची से काटें या चक्कू से, तो जड़ ज़रूर काटें, रूट को जितना हो सके काट दें। अब इसे फैला लें अच्छे से। अरबी के पत्ते को पहले धो के रख लें, उसके बाद काटें और इस तरीके से बेल दें। जो ये रूट हैं ये बैठ जाएंगी, बैठ जाएंगी तो लपेटने में आसानी हो जाएगी। जितने अच्छे से बेलेंगे रूट दब जाएगी, उतने ही बेलने में आसानी हो जाएगी। तो इसी तरीके से मैंने सारे रूट को दबा देंगे और रूट को दबाने के बाद इसे एक प्लेट में रखते जाएंगे। बाकी सारे इसी तरीके से कर लेंगे हम। ये देखिए आठ से दस अरबी के पत्ते थे और इन सबको मैंने जड़ को काट के बेल के रख लिए हैं। ये देखिए इस तरीके से कट करना है। जो ये रूट है ये गले में खराश करेंगी, अगर ज़रा सा भी रह गया तो। यहाँ गैस पे कढ़ाई चढ़ा देंगे, दो गिलास पानी रखेंगे स्टीम करने के लिए। इसे ढक के लो फ्लेम पे गर्म होने देंगे। अब यहाँ एक बॉल लेंगे, उसमें डेढ़ कटोरी बेसन डालेंगे। डेढ़ कटोरी ही डाल रही हूँ मैं, आठ से दस पत्ते बनाने के लिए पर्याप्त है इतना। आधा छोटा चम्मच अजवाइन ज़रूर डालें, क्योंकि अरबी के पत्ते में बादी भी होता है, तो अजवाइन गैस नहीं बनाएगा।
और आधा छोटा चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च तीखी वाली। अगर आप तीखा कम पसंद करते हो तो स्किप कर दें। आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच हींग, हींग ज़रूर डालें, और एक चम्मच नमक, दो चम्मच लहसुन अदरक हरी मिर्च का पेस्ट, दस से बारह लहसुन, चार से पाँच हरी मिर्च और एक इंच अदरक के टुकड़े को मिक्सी में पीस लें, बन गया पेस्ट। एक चम्मच अमचूर पाउडर और एक नींबू को निचोड़ के डाल देंगे इस तरीके से। इसमें खट्टा इस्तेमाल इसलिए करा जाता है कि गले में खराश ना करे, तो ज़रूर डालें। अगर आपके पास नींबू ना हो तो दो चम्मच अमचूर पाउडर इस्तेमाल करें, और नहीं तो इमली का घोल बना के डाल दें। बस इस तरीके से सारा मिक्स कर लेंगे मसालों को अच्छे से। बेसन में थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक गाढ़ा घोल बना लेंगे। ज़्यादा पतला घोल नहीं बनाना है हमें, गाढ़ा घोल बनाना है। थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका एकदम स्मूथ गाढ़ा घोल बनाएंगे। इस तरीके का गाढ़ा घोल होना चाहिए जो चम्मच में लपेटा हुआ दिखे। एक गिलास पानी लिया था, आधा गिलास ही इस्तेमाल हुआ है, थोड़ा सा बच गया। ये देखिए इस तरीके से गाढ़ा घोल बन जाएगा। और एक एक पत्ते को उठाएंगे और उल्टी साइड से रखेंगे, सीधी साइड से नहीं रखेंगे, नहीं तो बेसन लपेटने में दिक्कत हो जाएगी। सीधी साइड से अगर रखेंगे तो बेसन को लपेटने में दिक्कत होती है, तो इसीलिए सीधे तरीके से नहीं, जिस तरफ से रूट्स काटे हैं ना हमने, उसी तरफ से बेसन को लगाएंगे और सारे में इसी तरीके से लपेटते हुए बेसन को चारों तरफ से लपेट लेंगे। बेसन को जितना अच्छे से लपेटेंगे उतना ही ये लपेटने में आसानी हो जाएगी। तो बेसन डालते हुए कंजूसी ना करें, घोल को अच्छे से लपेटें चारों तरफ हाथों से फैलाते हुए। फिर एक पत्ता रखें, सीधी तरफ को से चिपकेगा नहीं बेसन, इसीलिए उसे नीचे रखा जाता है। और उल्टी तरफ से जिधर से हमने जड़ काटा है उसको ऊपर रखेंगे, उसके ऊपर बेसन लगाएंगे तो वो बहुत आसानी से बेसन चिपक जाएगा। चारों तरफ से लगाते हुए एक और पत्ता लेंगे और इसमें भी जो सीधी तरफ है उसे नीचे रखेंगे, उल्टी तरफ से बेसन लगाएंगे, चारों तरफ से फैलाते हुए।
बेसन को बेसन को हमेशा ध्यान दें कि सीधी तरफ से नहीं लगाएंगे तो चिपकने में आसानी नहीं होगी। अगर आप इस तरीके से किनारियों को मोड़ते हुए थोड़े थोड़े बेसन डालते हुए इसको फिर से फैला लें तो ये चिपकने में आसानी हो जाएगी। और फिर जो ये साइड की किनारी है इसे भी बेसन लगा लें, ऊपर का हिस्सा जो है, और इसे लपेटते हुए रोल बनाते हुए अच्छे से रोल बना लेंगे। और ये जो नीचे का हिस्सा है इसे भी दबा के इसमें थोड़ा सा बेसन लगाएंगे और इसे फिर से घुमा देंगे। अब ये वाला हिस्सा नीचे रखेंगे, ये वाला हिस्सा ऊपर रखेंगे उबालते टाइम, तो ये खुलेगा नहीं। तो हमेशा ध्यान दें, छोटी-छोटी बातों का ध्यान देंगे तो आपके ये परफेक्ट बनेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। इसी तरीके से घी लगा लिए मैंने जाली में। अब इसमें रख के ये वाला हिस्सा नीचे रखेंगे, जो हमने लपेटे हैं वो हिस्सा नीचे रखेंगे तो ये आपके खुलेंगे नहीं उबालते टाइम पे। बस इसी तरीके से सारे को रख लेंगे और स्टीम करने के लिए इसे 10 से 12 मिनट तक स्टीम करेंगे। गैस पे हमने पहले पानी डाल के 2 गिलास रख दिया था। अब इसमें जाली रख देंगे और इसे ढक के 10 से 12 मिनट तक लो फ्लेम पे उबलने देंगे। ये देखिए, अपने आप पत्ते को चेक करने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी चक्कू से या टूथपिक से ये अपने आप कलर बता दे रहा है कि ये पक चुका है। इसे थोड़ी देर ठंडा होने दें और ये लीजिए। अब फिर से मैं बता दे रही हूँ आपको, ये वाला हिस्सा नीचे रखेंगे स्टीम करते हुए इस तरीके से, और ऊपर वाला हिस्सा ऐसे छोड़ देंगे। ये जो साइड की किनारी है इनको काट लेंगे और एक एक इंच के टुकड़े को काटते हुए कुछ दूरी पे काटेंगे। मोटे मोटे टुकड़े पसंद हो आपको तो मोटे मोटे काटें, अगर आपको पतले पसंद हो तो आप पतले काटें। मैं थोड़ा मोटे मोटे काट रही हूँ एक एक इंच के टुकड़े को। इसी तरीके से कितना बढ़िया बन के तैयार हो गया और कितने सॉफ्ट कि आपको खाने में लाजवाब। आप इस तरीके से भी बनाकर खा सकते हैं। इसे 5 से 3 तक इस तरीके से स्टोर करके भी रख सकते हैं आप। जब भी मन करे फिर निकालें और फ्राई करें। इस तरीके से कट कर लेंगे, सारे मैंने कट कर लिए हैं। ये देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है ना, कोई दिक्कत नहीं आई हमें, ना काटने में ना बेलने में। कितना परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार हो गया है। आपका भी इसी तरीके से बनेगा।
अब गैस पे पैन चढ़ाएंगे, इसमें डालेंगे थोड़ा सा सरसों का तेल, आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच सफ़ेद तिल। इनको थोड़ा सा तड़कने देंगे। अब एक एक अरबी के पतोड़े उठाएंगे और तेल में डालते हुए अलटते पलटते हुए तीन मिनट तक लो फ्लेम पे इसे करारी करारी सेक लेंगे। अलटते पलटते हुए तीन मिनट तक सेकेंगे एक साइड से और तीन मिनट एक साइड से। जितना अच्छे से करारी करारी हो जाएगी, सुनहरा हो जाएगा, तभी आप निकालें तो आपको ये टेस्ट बहुत लगेगा। पकौड़े का टेस्ट आएगा बिल्कुल कम तेल में और कम लागत में। जब भी मन करे इस तरीके से बनाएं और झट से बनाएं और फट से खाएं। पूरे परिवार के लिए इस तरीके से बनाकर रख सकते हैं आप और खाएं। और जब भी आए कोई फटाफट से सेक के दे दे। कितना आसान है ना ये अरबी का पतोड़ा बनाना। इसी तरीके से सुनहरा होने के बाद सारे निकाल लें गोल्डन लेयर आने तक। देखिए कितना बढ़िया बनकर तैयार हुआ है। ये लीजिए, अरबी के पतोड़े बनकर तैयार हो गए हैं। अब इसे प्लेटिंग कर लेंगे। तो आप कब बना के खा रहे हैं दोस्तों, हमें ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो हमें ज़रूर कमेंट करें। कैसा बना अरबी का पतोड़ा, आप टेस्ट करके बताएं और हमें कमेंट ज़रूर करें। इसी तरीके से स्टेप बाय स्टेप बनाएं तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। और इसे हरे धनिया की चटनी के साथ गर्मा गर्म सर्व करें। लीजिए कितना बढ़िया बनकर तैयार हुआ है अरबी का पतोड़ा। तो आप कब बना के खा रहे हैं हमें ज़रूर बताएं, कमेंट करें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करने में बिल्कुल कंजूसी ना करें। ये लीजिए कितना स्वादिष्ट बनकर तैयार हुआ है अरबी का पतोड़ा। बाहर से एकदम कुरकुरी, अंदर से एकदम सॉफ्ट। तो जब भी
इसी तरीके से बनाकर खाएंगे। अगले वीडियो में मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Take care and bye.